Hello everyone, welcome back to my channel, this side Siddhi. And आज की वीडियो में मैं आप सबको लैंड रेवेन्यू सिस्टम यानी कि आप लोगों का जो भूमि राजस्व प्रणाली का ये टॉपिक है इसको डिस्कस करने वाली हूँ। आप सभी जानते हैं ये लैंड रेवेन्यू सिस्टम जिसमें हम लोग Permanent Settlement, Ryotwari सेटलमेंट और Mahalwari सिस्टम को डिस्कस करने वाले हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आप लोग किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो ये आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है। अगर आप लोग इग्नू के भी स्टूडेंट हैं तो ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल होने वाली है। चाहे आप कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, एंट्रेंस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, या आपका कोई सेमेस्टर वाइज भी एग्ज़ाम चल रहा है, चाहे D U, B H U, J N U, IGNOU या अदर एग्ज़ाम की, तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। इस एक वीडियो में मैं कंप्लीट लैंड रेवेन्यू सिस्टम आप सबको समझाने वाली हूँ और ये भी मैं बताने वाली हूँ कि अगर ये क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में आ जाए तो किस तरीके से आप लोगों को लिखना है और किन बातों का ध्यान रखना है। बहुत से स्टूडेंट का कमेंट आया था कि मैम इस पे वीडियो लेकर के आओ, तो इसीलिए मैं इस टॉपिक पे वीडियो लेकर के आई हूँ। ऐसे ही अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट चाहता है कि हिस्ट्री के किस भी, कि जिस भी टॉपिक पे वो वीडियो चाहता है तो कमेंट करके मुझे नीचे कमेंट करो और बताओ कि आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हो, ताकि मैं वो जल्दी से वीडियो लेकर के आ सकूं और आपको वो टॉपिक बहुत अच्छे तरीके से समझा सकें। ठीक है, इसी तरीके से हम लोगों की जैसे कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज चल रही है स्टूडेंट, वो चलती रहेगी, लेकिन बीच-बीच में आप लोगों के जो भी टॉपिक रहेंगे उस पर मैं वीडियोस लेकर आती रहूँगी। तो अभी जो मेरे पे आया था कमेंट वो था लैंड रेवेन्यू सिस्टम पे स्टूडेंट वीडियो चाहते थे, तो आज की वीडियो में मैं आपको ये कम्प्लीटली बताने वाली हूँ और वीडियो के एंड तक बने रहना, वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना। इस टॉपिक आज आपने पूरी वीडियो को देख लिया तो आप इसको बहुत अच्छे से और ईजिली तरीके से समझ जाएंगे, ताकि आपके, आप इन फ्यूचर इस टॉपिक पे कुछ भी क्वेश्चन आएगा तो आप ईजिली से उसको कर पाएंगे। तो चलिए अपने आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और जो भी स्टूडेंट मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आया है, मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहा है, जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ये चैनल आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है, क्योंकि यहाँ पर हम पूरे हिस्ट्री के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, क्वेश्चन सब कुछ यहाँ पे करते हैं। तो उसके लिए चैनल पे बने रहने के लिए सब्सक्राइब कर लो। और अभी तक वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो जल्दी से कर लो, क्योंकि मैं आप सबके लिए इतनी मेहनत कर रही हूँ, तो थोड़ा मोटिवेशन के लिए आपको सिर्फ एक सेकेंड लगेगा सिर्फ वीडियो को लाइक शेयर करना, सब्सक्राइब करने में। यहाँ प्रेजेंटेशन बनाने में बहुत टाइम लगता है। एक मोटिवेशन चाहिए कि आप लोगों को मेरा पढ़ाया हुआ पसंद आता है, मैं जो भी टॉपिक्स लेकर आ रही हूँ, वीडियोस लेकर के आ रही हूँ, आपको उसमें हेल्प हो रही है। उसके लिए आप सबको मुझे मोटिवेशन के लिए मुझे मेरी वीडियो को लाइक शेयर ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर करिए। तो चलिए स्टूडेंट अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये बाइलिंगुअल होने वाली है, आप में से किसी को कोई भी परेशानी नहीं होगी। और अगर आपको कोई भी इस टॉपिक से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी तो वीडियो के एंड में आप कमेंट करके ज़रूर पूछना, मैं आपके सारे डाउट को क्लियर करूंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ज़्यादा टाइम ना लेते हुए।
तो स्टूडेंट हम बिल्कुल डिटेल में और बेसिक से स्टार्ट करेंगे। अगर आप लोगों को सब्जेक्टिव टाइप, अगर एमसीक्यू यानी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएगा तो भी आप कर पाओगे। अगर आप इग्नू के स्टूडेंट भी हो, ये क्वेश्चन वहाँ पे ट्वेंटी मार्क्स का पूछा जाता है, चाहे आप मास्टर कर रहे हो चाहे ग्रेजुएशन कर रहे हो, ठीक है। तो आपको किस तरीके से क्या लिखना है, आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखो और अच्छे तरीके से समझना। आप सभी जानते हैं ये लैंड रेवेन्यू सिस्टम हमारे ब्रिटिश इंडिया के टाइम पर हमें देखने को मिलता है। और आप लोग यहाँ देखोगे कि लैंड रेवेन्यू की मैं अगर बात करूँ तो land revenue was one of the major source of income for Britishers in India. आप सभी जानते हैं जो लैंड रेवेन्यू है ये एक मेजर सोर्स इनकम है, यानी क्या इनकम का एक मेजर सोर्स है किसके लिए, ब्रिटिशर्स के लिए, ठीक है। तो इसीलिए जो ब्रिटिशर्स हैं ये लोगों ने क्या करा था, भू राजस्व को यानी कि लैंड रेवेन्यू को तीन हिस्सों में डिवाइड करा था, यानी कि तीन हिस्सों में इन लोगों ने टैक्सेस यानी कि लैंड रेवेन्यू लेना स्टार्ट किया था। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो भारत में अंग्रेजों की आय का एक प्रमुख स्रोत भू राजस्व था। भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान मोटे तौर पर तीन प्रकार की भू राजस्व नीतियाँ मौजूद थीं। हम जो यहाँ पर लैंड रेवेन्यू यानी कि भू राजस्व को पढ़ने वाले हैं वो तीन हिस्सों में पढ़ने वाले हैं। अगर मैं बात करूँ बिफोर इंडिपेंडेंस यानी कि आज़ादी से पहले, तो देश में आप तीन प्रकार की भूमि काश्तकार प्रणाली हमारी प्रचलित थी। ये आप सभी मैं आपको ऊपर ही बता चुकी हूँ। जो आपका भू राजस्व यानी कि लैंड रेवेन्यू हम लोग पढ़ने वाले हैं वो तीन हिस्सों में हम लोग इसको पढ़ने वाले हैं। सबसे पहला वो है स्टूडेंट आपका जमींदारी सिस्टम, ठीक है, यानी कि Permanent सेटलमेंट भी कहते हैं। याद रखना जमींदारी व्यवस्था यानी कि ये दो नाम है, या तो जमींदारी सिस्टम या आपकी Permanent सेटलमेंट। ये आपका आया था 1793 में, ठीक है, 1793 में इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। किसके द्वारा किया गया था, तो ये था आपका लॉर्ड कॉर्नवालिस। ये मैं अभी आपको आगे डिटेल में पढ़ाने वाली हूँ, लेकिन अभी आपको इतनी बात याद रखनी है कि जमींदारी सिस्टम या फिर Permanent सेटलमेंट यानी कि स्थायी बंदोबस्त जो है आप सबका 1793 में इंट्रोड्यूस कराया गया था लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा। यह आपकी पहली लैंड रेवेन्यू है। दूसरा जो स्टूडेंट है वो आपका Ryotwari सिस्टम है, Ryotwari व्यवस्था है जो 1820 में आई थी। याद रखना 1820 में यह आपको देखने को मिलता है, क्योंकि पहले अलेक्जेंडर रीड में लेकर आए थे, लेकिन बाद में थॉमस मुनरो ने इसको लेकर आए थे, ठीक है। थर्ड जो बात करूंगी महलवाड़ी सिस्टम है, महलवाड़ी प्रणाली है जो 1822 यानी कि Ryotwari के व्यवस्था के दो साल बाद ये महलवाड़ी सिस्टम आता है।
वीडियो के एंड तक बने रहना, ये मैं आपको एक एक करके अभी डिटेल में समझाने वाली हूँ और साथ ही मैं ये भी बताऊंगी ये व्यवस्था, ये सेटलमेंट, ये सिस्टम जो है किसने इंट्रोड्यूस किया, इसमें क्या फ़ायदा क्या नुकसान और इन तीनों में क्या डिफरेंस है। वीडियो के एंड तक बने रहना, बातें हम ज़्यादा बिल्कुल नहीं करेंगे, कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे तरीके से मैं आपको पूरी कोशिश करूँगी समझाने की, ताकि आप सबको ईजिली से समझ में आ जाए। तो सबसे पहले आपको याद रखना, ये आपका इंट्रो है जो आपके एग्जाम में आपको लिखना है। तो लैंड रेवेन्यू एक मेजर सोर्स इनकम था ब्रिटिशर्स के लिए, ये आपको याद रखना है। और हम जो यहाँ पे लैंड रेवेन्यू देखने वाले हैं वो तीन टाइप में, तीन हिस्सों में हम पढ़ने वाले हैं। पहला आपका जमींदारी यानी कि Permanent सेटलमेंट, दूसरा है आपका महलवाड़ी सिस्टम और तीसरा है आपका Ryotwari सिस्टम। ईयर बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में आपको ज़रूर लिखना है। मैप में आप देख सकते हो जो ये आपका बंगाल, बिहार और उड़ीसा वाला हिस्सा है, यहाँ पर आपका Permanent सेटलमेंट एक्सपेंड यानी कि इसका फैलाव हुआ था, यहाँ पर इसको आपको देखने को मिलेगा। जो आपका ये ग्रीन वाला हिस्सा जो पंजाब और यूपी वाला है स्टूडेंट, ये आपका महलवाड़ी सिस्टम आपको इस राज्य में देखने को मिलता है। और जो ये ब्लू वाला यानी कि ग्रीन वाला हिस्सा आप जो देख रहे हो, जो ब्लू है, ये बॉम्बे और मद्रास है, यहाँ पे आपको Ryotwari सिस्टम देखने को मिलेगा। अगर आप ये मैप भी बनाना चाहते हैं तो आप इजीली से बना सकते हैं। तो चलिए अब हम इसको एक एक करके समझते हैं और देखते हैं इन तीनों सिस्टम, इन तीनों प्रणाली व्यवस्था में क्या डिफरेंस है। तो नाउ स्टूडेंट बहुत ध्यान से मेरी बातों को सुनना और समझना, यहाँ पे इंग्लिश के लिए भी और नेक्स्ट स्लाइड पे हिंदी के लिए भी, आप लोग को वो परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, मैं जो बातें बोलूँगी बस उसको समझना। तो सबसे पहले हम बात करेंगे हमारी जमींदारी सिस्टम यानी कि Permanent सेटलमेंट यानी कि आप सबका स्थायी बंदोबस्त के बारे में। तो आप सब ये बात जानते हैं कि पहली बात तो ये जमींदारी सिस्टम इंट्रोड्यूस किया था लॉर्ड कॉर्नवालिस ने 1793 में, ठीक है, और ये through the Permanent settlement act है, ठीक है। और ये मैंने आपको बताया ये सिस्टम इंट्रोड्यूस किया था आपके बंगाल, बिहार और उड़ीसा प्रोविंस और वाराणसी में। आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जमींदारी सिस्टम यानी कि Permanent सेटलमेंट जो है वो कौन से जगहों पर आप लोगों को इंट्रोड्यूस किया गया था, कौन सी जगह पर देखने को मिलता है, तो बिहार, बंगाल और उड़ीसा। सबसे ज़्यादा ऑप्शंस में यही क्वेश्चन होता है, ठीक है। तो बंगाल, बिहार और उड़ीसा में कौन सा सेटलमेंट, कौन सी लैंड रेवेन्यू की व्यवस्था आपको देखने को मिलती है, तो आपका राइट आंसर, करेक्ट आंसर जमींदारी सिस्टम यानी कि Permanent सेटलमेंट होगा। क्लियर हो गया। और मैंने भी आपको बताया जमींदारी सिस्टम को हम Permanent सेटलमेंट सिस्टम भी कहते हैं। अगर अब मैं आपको बताऊं कि इस सिस्टम को परमानेंट क्यों कहा जाता है, क्योंकि स्टूडेंट यहाँ पे जो लैंड रेवेन्यू है, जो आप लोगों को यहाँ पर जो ब्रिटिशर्स हैं, इन्होंने जो लैंड रेवेन्यू था आपका जो क्या था भू राजस्व, वो Permanent था, वो फिक्स था, इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, Permanent सेटलमेंट, स्थायी बंदोबस्त। यहाँ पर उन्होंने जो उनका रेवेन्यू है उसको फिक्स रखा था, वो उसको चेंज नहीं कर सकते थे, इसीलिए इसका नाम Permanent सेटलमेंट रखा गया। अगर अब मैं बात करूँ कि जमींदारी सिस्टम क्यों है, इसका नाम जमींदारी क्यों है, तो अब मेरी बातों को ध्यान से सुनो। यहाँ पर स्टूडेंट क्या होता है, ये होता है आपका ब्रिटिश गवर्नमेंट यानी कि आपकी ईस्ट इंडिया कंपनी, ठीक है, आपकी ईस्ट इंडिया कंपनी है और आप सभी जानते हैं एक मोनोपोली कंपनी है। ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या करा, अपनी लैंड जो है, ठीक है, किसको दी थी, जमींदार को दी थी। किसको दी थी, जमींदार को दी थी। और यहाँ पर जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उन्होंने क्या कहा कि जमींदार को दे दी और उन्होंने कहा कि आपको लैंड पे काम करवाना है, किससे, पीजेंट से, ठीक है, आपको रेवेन्यू कलेक्ट करके मुझे लाकर देना है, ठीक है। सिर्फ ब्रिटिश गवर्नमेंट, आप सभी ने पहली बात फ्यूडलिज्म बहुत अच्छे से पढ़ा होगा, ठीक है, फ्यूडलिज्म आप सभी ने पढ़ा है, सामंतवाद। बस उसमें क्या होता है, ब्रिटिश गवर्नमेंट की जगह ऊपर कौन होता है, आपका किंग होता है, बाकी नीचे सब एज इट इज सेम होता है, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, अभी हम Land Revenue System की बात करें तो यहाँ पे आपकी ब्रिटिश गवर्नमेंट होती है और वो यहाँ पे लैंड देती है ज़मींदार को, ठीक है, और वो कहती है कि आपको इसमें काम करवा के बस आपको मुझे यहाँ पे रेवेन्यू ला करके देना है, ठीक है। और अभी मैं आपको बहुत अच्छे से कुछ चीज़ें बताऊंगी, बहुत ध्यान से समझना। तो यहाँ पर किसका क्या नुकसान होता है वो सब कुछ समझेंगे, बस इतना समझो कि बीच में ज़मींदार होता है। यहाँ पर जो रेवेन्यू है ब्रिटिश गवर्नमेंट डायरेक्ट पीजेंट से नहीं लेती, वो पहले उसने किसको रखा है, बीच में ज़मींदार को रखा है, उसके थ्रू वो रेवेन्यू को कलेक्ट कर रही है, यानी कि रेवेन्यू को ले रही है। इसीलिए इस सिस्टम को जमींदारी सिस्टम किया गया। क्यों? क्योंकि इम्पोर्टेंट रोल जो यहाँ अगर आप देखोगे तो जमींदार का है। जमींदार का यहाँ फुल राइट है, फुल इंजॉयमेंट करता है, वो सारा दिखा रहा है, फार्मर को वो काम करवाएगा, ठीक है, जो भी प्रोडक्शन होगी उसको रखेगा, अगर फार्मर्स पे कुछ भी काम नहीं करता तो उसको पनिश भी करेगा, सारी चीज़ें उसका हक है, जो जैसा मन। सिर्फ ब्रिटिश गवर्नमेंट को रेवेन्यू से मतलब है, ठीक है, इतना काम था। तो इसीलिए सिस्टम को जमींदारी सिस्टम कहा जाता है। तो आपको ये बात याद रखनी है, जमींदारी सिस्टम में क्या होता है, ब्रिटिश गवर्नमेंट यानी कि आपकी East India company direct peasant से लैंड रेवेन्यू यानी कि भू राजस्व ना लेकर के जमींदार को बीच में रखती है, ठीक है। तो इनडायरेक्ट वे में, तो ये डायरेक्ट वे नहीं होता है, इनडायरेक्ट वे में वो रेवेन्यू को कलेक्ट करती है। यहाँ तक बात समझ में आ गई। तो मैंने तो सबसे पहले आप सबको ये बता दिया कि इस सिस्टम को जमींदारी सिस्टम और Permanent सेटलमेंट क्यों कहा जाता है, ठीक है। जो लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा किया गया था और इसको बंगाल, बिहार और उड़ीसा में इसको इंट्रोड्यूस किया गया था, ये मैंने आपको अभी समझा दिया।
अगर मैं आपको देखो, यहाँ मैं आपको बता चुकी हूँ, यहाँ पे जो जमींदार होता है वो ओनर होता है लैंड का, ठीक है। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने लैंड जो है वो दे दी, लेकिन जो अब ओनर होगा वो कौन है, आपका जमींदार, ये ओनर होता है। Zamindar were given the right to collect the rent from the peasant. अब जमींदार के पास अधिकार हो जाता है कि वो पीजेंट यानी कि आपके किसान से रेंट को कलेक्ट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जमींदार जो है वो अब ओनर होता है। ओनर आपका जो है वो ब्रिटिश गवर्नमेंट नहीं होती, वो जमींदार होती है, सारा हक उसी पे होता है। ब्रिटिश गवर्नमेंट को सिर्फ रेवेन्यू से मतलब होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जबकि अगर मैं बात करूँ the zamindar became the owner of the land and the actual farmer became tenants. तो यहाँ पर आप देखो, एक्चुअल अगर आप देखोगे ओनर तो आपके जमींदार है, लेकिन काम उस पर हमें कौन करेगा, किसान करता है, ठीक है। वही उसमें खेती करेगा, वही उस पर प्रोडक्शन करेगा, उगाएगा, मेहनत करेगा और रेवेन्यू ला के देगा, जो भी क्रॉप प्रोडक्शन होगी वो ला कर देगा। लेकिन इसमें क्या होता था स्टूडेंट, इसमें पीजेंट्स को कुछ भी नहीं मिलता था। अगर मैं आपको बताऊं तो यहाँ पे ये टैक्स पे करना होता था। यहाँ पर क्या होता था, किसानों की इतनी बुरी हालात थी कि अगर उनकी सिचुएशन ख़राब भी होगी तो भी उनको टैक्स पे करना ही पड़ता था। अगर वो ऐसा नहीं करते थे तो पीजेंट्स को जमींदार क्या करते थे, उन्हें पनिश करते थे, उन्हें हरासमेंट करते थे, ठीक है। यहाँ पर जो टैक्स लिया जाता था स्टूडेंट वो कैश में लिया जाता था, ठीक है। Before introducing this system the tax could be paid in kind. जब permanent settlement यानी कि आपका जमींदारी सिस्टम नहीं आया था स्टूडेंट, तो उससे पहले काइंड में यहाँ पे टैक्स लेता था, कैश में नहीं लिया जाता था। क्लियर हो गया? ये वाला इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको बताया जो आपका प्रोडक्शन का शेयर होगा वो ग्यारह हिस्सों में यानी कि ग्यारह पार्ट में बढ़ता था, जिसमें से एक बाय ग्यारह का एक हिस्सा जो है वो किस पे, जमींदार का शेयर होता था, और जो दस हिस्सा होता था वो ईस्ट इंडिया कंपनी यानी ब्रिटिश गवर्नमेंट का होता था। लेकिन पीजेंट यानी किसान का इसमें एक भी हिस्सा नहीं होता था। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो सारी मेहनत सब कुछ इन्होंने किया, टैक्स ये दे रहे हैं, लेकिन इसमें से इनका एक परसेंट भी शेयर नहीं होता था। दस परसेंट किसका होता था, दस ग्यारह में से दस ब्रिटिश गवर्नमेंट का और एक हिस्सा आपके जमींदार का होता था। तो आप सबको मेरी बातें समझ में आ रही है कि यहाँ पर ब्रिटिश गवर्नमेंट क्या है, उन्होंने सब कुछ जमींदार को दे दिया। ओनर यहाँ पे लैंड जो है वो ओनर कौन है, जमींदार है। उसको राइट है कि अब वो पीजेंट से क्या करेगा, लैंड का टैक्स को कलेक्ट करेगा, जो भी प्रोडक्शन होगा वो सब कुछ लेगा।
सब कुछ सारी मेहनत जो है वो पीजेंट कर रहा है, उनकी प्रोडक्शन अगर कम भी होगी तो भी पीजेंट को यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, पे करना ही पड़ेगा, टैक्स उसको ऑन टाइम देना ही पड़ेगा। ये यहाँ का रूल था, ठीक है। चाहे उसकी प्रोडक्शन अच्छी हो चाहे ना हो, चाहे नुकसान हो चाहे कुछ भी हो, टैक्स उसको ऑन टाइम पे करना ही पड़ता था, ठीक है। और इसमें ओवरऑल आपने जो सबसे हालात देख रहे हैं, सिचुएशन देख रहे हैं, इसमें से शेयर जो है वो पीजेंट का कुछ भी नहीं होता था। एक परसेंट आपका ज़मींदार का और दस परसेंट आप देख सकते हैं आपके ब्रिटिश गवर्नमेंट का होता था। तो ये था आपका ज़मींदारी सिस्टम। आप लोग यहाँ पे बात समझ में आ रही है, आशा करती हूँ बहुत मैंने पूरी कोशिश करी है कि आपको अच्छे तरीके से समझा सकूँ। तो यहाँ तक आप सबको समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं। ये हिंदी वाले स्टूडेंट आप लोग यहाँ से पढ़ सकते हो जो भी मैंने, बट आप सबको मेरी बात ध्यान, बातें जो है बहुत ध्यान से समझनी है। बाकी जब वीडियो कंप्लीट हो जाए तो वीडियो को पॉज करके आप इसको लिख लेना, नोट डाउन कर लेना। अगर अब मैं बात करूँ कि क्या इशू क्रिएट होती है, क्या प्रॉब्लम क्रिएट होती है ज़मींदारी यानी कि परमानेंट सेटलमेंट में, तो सबसे पहले देखो आपके कल्टीवेटर, आपके ज़मींदार और आपकी कंपनी। कल्टीवेटर यानी कि आपके पीजेंट को क्या प्रॉब्लम देखने को मिलती है, ज़मींदारों को क्या प्रॉब्लम देखने को मिलती है इसमें, और आपकी कंपनी को। तो सबसे पहले स्टूडेंट आप यहाँ देख सकते हैं कल्टीवेटर की, तो मैं आपको यहाँ ऑलरेडी बता चुकी हूँ, सिचुएशन कैसी भी हो, प्रोडक्शन कम हो रहा होगा, नेचुरल कैलेमिटीज़ आ गई, फ्लड आ गया, ड्रॉट पड़ गया, ठीक है, तो ये सारे रीज़न की वजह से अगर इनको खेती एग्रीकल्चर ज़्यादा नहीं हो पा रहा है तब भी इनको टैक्स पे करना पड़ रहा था, इनका शोषण हो रहा था, एक्सप्लोटेशन हो रहा था, ठीक है। हाई टैक्सेस इनको पे करने पड़ते थे चाहे इनकी हालात कैसे भी हो। तो ये कल्टीवेटर्स की प्रॉब्लम थी, आप लोग यहाँ पे देख भी सकते हो। अब जब इनको ये टैक्स पे करना पड़ता तो कभी-कभी कल्टीवेटर को क्या करना पड़ता था स्टूडेंट, ये ज़मींदार से लोन भी लेते थे ताकि वो अपने रेंट को पे कर पाएँ, ठीक है। तो इसी वजह से वो लोग क्या करते थे, वो लोग लोन लेते थे और जब वो लोन नहीं चुका पाते थे तो फिर यहाँ पर जो उनकी लैंड होती थी वहाँ से उनको हटा दिया यानी भगा दिया, यानी कि बेदखल कर दिया जाता था। एक बात आप याद रखना स्टूडेंट, पीजेंट भी जो होते थे वो दो तरीके के होते थे, ठीक है। एक तो आपके पास जिनकी खुद की लैंड होती थी और एक लैंडलेस पीजेंट होते थे, ठीक है। एक के पास खुद की ज़मीन होती थी और एक के पास खुद की ज़मीन नहीं होती थी, वो ज़मींदारों की ज़मीनों पे जाके काम करते थे। तो पीजेंट जो होते थे, यहाँ पे जो किसान है, जब वो ऑन टाइम अपने टैक्सेस, अपने लोन को पे नहीं कर पाते थे तो फिर उनकी ज़मीनों से उन्हें भगा दिया जाता था, उनकी ज़मीनें, उनकी लैंड उनसे छीन ली जाती थी।
नहीं तो ये लोग क्या करते थे, जो ज़मींदार होते थे उनको पनिशमेंट करते थे, हरासमेंट करते थे। वो कैसे करते थे स्टूडेंट कि किसानों को उन्हीं की ज़मीन पर, ठीक है, ये मान लो उनकी ज़मीन है, ये आप पीजेंट की ज़मीन है, उन्हीं के लैंड पर उनसे काम करवा के उनसे टैक्स और रेंट कलेक्ट करते थे, ठीक है। एक एग्जाम्पल ले लो, अगर आप ही के घर में आपको काम करवाया जाए और आप ही से पैसे लिए जाएं, आपसे ही हम जो पैसे वसूल कराने के तरीके हैं वो आप ही के घर से ही करा जाए, तो सोचो आपका क्या हाल होगा कि अपने ही घर में आपके हालात जो है वो नौकरों जैसे हो जाएंगे। तो यही प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी थी आपके कल्टीवेटर्स यानी कि पीजेंट और किसान को। ये बात हो गई आपकी कल्टीवेटर की। अगर मैं बात करूँ ज़मींदार्स की, तो ज़मींदारों को भी प्रॉब्लम होती थी। ऐसा इसीलिए क्योंकि मैंने अभी आपको बताया यहाँ पर जो आपका लैंड रेवेन्यू है, भू राजस्व जो है वो फिक्स होता था स्टूडेंट, इसीलिए इसका नाम Permanent Settlement स्थायी बंदोबस्त था, ठीक है। तो इसके वजह से क्या था, यहाँ पर एक लैंड रेवेन्यू हाई यहाँ पे फिक्स कर दिया गया था, जिसके वजह से ज़मींदारों को इसको पे करना मुश्किल था, ठीक है। यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी ने जो भी रेवेन्यू डिसाइड किया वो हाई फिक्स किया था, बहुत ज़्यादा था, जो कि ज़मींदार नहीं कर पा रहे थे। ऐसा इसीलिए क्योंकि पीजेंट ही उसको नहीं दे पा रहा है तो ज़मींदार कहाँ से लाकर देगा, अपनी जेब से तो लाकर नहीं देगा, ठीक है। तो इस वजह से ज़मींदारों को भी प्रॉब्लम होती थी। और इसकी वजह से क्या होता था कि ज़मींदार भी टाइम पर जो रेवेन्यू है वो कंपनी यानी कि ब्रिटिशर्स को टाइम पर नहीं दे पाते थे, जिसकी वजह से क्या होता था, जो ज़मींदार हैं, ठीक है, अब आप देखोगे जो ज़मींदारों की भूमि सुधार के लिए इतने उत्सुक नहीं थे। मैंने अभी आपको बताया कि अब जब तक वे अपने ज़मीन दे सकते हैं और उनकी जो लगान प्राप्त कर सकते थे वह इन्हें पसंद करते थे। मैंने अभी आपको बताया कि यहाँ पर इनके हालात क्या बुरे हो जाते थे, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी को भी अपना रेवेन्यू टाइम पर चाहिए होता था। बट अगर पीजेंट टाइम पर ज़मींदार को टैक्स पे नहीं करेगा, रेवेन्यू नहीं देगा, रेंट नहीं दे पाएगा, तो ज़मींदार कैसे ईस्ट इंडिया कंपनी को पे कर पाएगा, ये भी एक प्रॉब्लम है, ठीक है। तो ये सारी प्रॉब्लम भी होती थी और इसी वजह से ज़मींदार को अपनी ज़मींदारी यहाँ पर खोनी पड़ती थी, ठीक है। अब बात करती हूँ आपकी ईस्ट इंडिया कंपनी की। तो स्टूडेंट ईस्ट इंडिया कंपनी की अगर मैं बात करूँ तो आप भी जानते हो हम इनकी मार्केट में प्राइस जो है वो बढ़ जाएंगे। क्यों? जब आपके पास प्रोडक्शन कम होगा, जब पीजेंट जो है आपका, आपके किसानों ने आपको लाकर नहीं दिया तो मार्केट में आप क्या जाकर बेचोगे, आपके पास प्रोडक्शन नहीं आ रहा है। लाइक अभी आप एग्जाम्पल, एग्जाम्पल ले लो, अभी आप जानते हो जो नींबू है, जो लेमन है, वो बहुत ही ज़्यादा महंगा हो चुका है। क्यों? क्योंकि हमारे पास इसका प्रोडक्शन कम है, इसी वजह से इसका प्राइस जो है वो हाई कर दिया गया है। तो यही सिचुएशन थी कि अब जो है कल्टीवेशन अगर स्लो होगा, ठीक है, अगर आपकी जो खेती है वो बहुत ही कम धीरे धीरे स्लो चलेगी तो उसकी वजह से मार्केट में उसका प्राइस बढ़ जाएगा और इसकी वजह से आप क्या देखोगे कि ज़मींदारी की जो इनकम है वो बढ़ जाएगी। ठीक है, कंपनी के लिए अगर आप देखोगे तो कंपनी का प्रॉफिट अब यहाँ नहीं होगा। क्यों? क्योंकि मैंने अभी आपको बताया उन्होंने जो रिवेन्यू है वो ऑलरेडी Permanent फिक्स रखी हुई थी, वो उसको चेंज नहीं कर सकते थे। ठीक है, वो यहाँ पर रिवेन्यू को नहीं बढ़ा सकते थे ईस्ट इंडिया कंपनी, तो यहाँ पे कंपनियों को भी फ़ायदा होता था। यहाँ पर आपको एक चीज़ और बता दूँ, Permanent सेटलमेंट जो कंपनी है ईस्ट इंडिया कंपनी यानी कि ब्रिटिशर्स, इन्होंने एक लॉ बनाया था, आप सभी ने सुना होगा, सनसेट लॉ। ठीक है, सनसेट लॉ इन्होंने फिक्स किया था। किसने? सनसेट लॉ ब्रिटिशर्स ने ज़मींदारों के लिए कि अगर सूरज डूब जाने से पहले, सूरज ढल जाने से पहले अगर इन्होंने रिवेन्यू पे नहीं करा तो ज़मींदार अपनी ज़मींदारी को खो देंगे, अपनी लैंड को खो देंगे, अपनी पोजीशन को खो देंगे, भगा दिए जाएँगे वो वहाँ से। तो ये नहीं तो उनकी ज़मीनों को नीलाम कर दिया जाएगा, ऑक्शन कर दिया जाएगा। अगर ज़मींदारों ने सूरज ढलने से पहले भू राजस्व यानी कि लैंड रेवेन्यू को पे नहीं करा ऑन टाइम तो उनकी ज़मीनों को क्या कर दिया जाएगा, ऑक्शन यानी कि नीलाम कर दिया जाएगा। याद रखना ये वो लैंड होगी जो ज़मींदार की खुद की लैंड होगी, उसकी लैंड को यहाँ पर नीलाम किया जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ भी एक अलग से नोट डाउन कर लेना, सनसेट लॉ लाया गया था। ठीक है, जो ईस्ट इंडिया कंपनी ने ज़मींदारों के लिए रखा था, अगर वो ये कानून बना था, अगर सनसेट लॉ से पहले इन्होंने रेवेन्यू पे नहीं करा तो फिर उनके लैंड को ऑक्शन यानी कि नीलाम कर दिया जाएगा। ठीक है, आशा करती हूँ आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो स्टूडेंट ये था आपका टोटली Permanent सेटलमेंट। ठीक है, यानी आपके ज़मींदारी सिस्टम यानी कि आप लोगों की स्थायी बंदोबस्त, और मैंने पूरी कोशिश करी है कि आपको कम्प्लीटली समझा सकूँ। अगर आपको ऑब्जेक्टिव टाइप या सब्जेक्टिव टाइप भी लिखना है तो आप ये ज़रूर लिखना कि इस सिस्टम को किसने इंट्रोड्यूस किया था, किस जगह पे, कौन से कंट्रीज़ में ये किया गया था और यहाँ पर क्या प्रोसेस था। मैंने आपको बताया इस Permanent में जो टैक्स लिया गया वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने डायरेक्ट जमींदार, सॉरी डायरेक्ट पीजेंट से ना लेकर के आपके जमींदार का रोल है, यानी इनडायरेक्ट वे में टैक्स को यहाँ यानी कि लैंड रेवेन्यू को कलेक्ट किया जा रहा है। ये होता है आपका Permanent सेटलमेंट। और यहाँ पे जो आपका रेवेन्यू था वो फिक्स था, उसको कंपनी चेंज नहीं कर सकती थी। ठीक है, इसलिए इसको Permanent सेटलमेंट भी कहा जाता है, जो लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा 1793 में लाया गया।
ठीक है, क्लियर हो गया। तो और उसके बाद इन सबको क्या प्रॉब्लम फेस ऑफ करनी पड़ी इस सिस्टम के द्वारा, इस व्यवस्था के द्वारा, आप सभी को समझ में आ गया। तो चलिए बढ़ते हैं। अगर आप लोगों को यहाँ तक समझ में आ गया तो जल्दी से कमेंट में ओके करके लिखो कि हाँ मैम ये वाला सिस्टम हमें अच्छे से समझ में आ गया। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सिस्टम की तरफ, वो है आपकी Ryotwari सिस्टम। तो Ryotwari सिस्टम आपका दूसरा सिस्टम है। 1793 के बाद जब वो सिचुएशन ईस्ट इंडिया कंपनी ने देखी कि यहाँ पर रेवेन्यू फिक्स है, वो कुछ नहीं कर पाए, तो उन्होंने उसको छोड़ करके 1820 में Ryotwari सिस्टम आया। ठीक है, इस सिस्टम में मैं आपको डायरेक्ट समझा रही हूँ, समझते जाओ। ये जो ब्रिटिश की टेरिटरी में अगर आप देखोगे तो आपके साउदर्न इंडिया में आपको ये Permanent Settlement आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ से लोग अब Permanent Settlement स्थायी बंदोबस्त से दूर हो रहे थे। ठीक है, अब वो आते हैं आपकी Ryotwari सिस्टम पे आ जाते हैं। Ryotwari सिस्टम में आप लोगों को एक बात याद रखनी है, कैप्टन अलेक्जेंडर रीड ने और थॉमस मुनरो द्वारा इसको तैयार किया गया था। बहुत अच्छे से याद रखना, एग्जाम में पूछा जाता है। और इसको इंट्रोड्यूस किया था बाद में कौन, गवर्नर ऑफ मद्रास प्रेसिडेंसी ने के रूप में इसको पेश किया गया था। ठीक है, 1819 से लेकर 1826 के बीच में मद्रासी प्रेसिडेंसी में इसको पेश किया गया था इस Ryotwari सेटलमेंट में। अब अगर मैं बताऊं, अभी मैंने आप सभी को बताया था, मैं आप सभी को उसी स्लाइड पर लेकर चलती हूँ। तो यहाँ पर मैंने स्टूडेंट आपको क्या बताया था Permanent Settlement में कि ब्रिटिशर्स ने ज़मींदारों को रखा था, रेवेन्यू को टैक्स कलेक्ट करके पीजेंट से ला करके देना है। बट स्टूडेंट अगर मैं Ryotwari सिस्टम की बात करूँ जो कि 1820 में आया था, तो स्टूडेंट Ryotwari में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने डायरेक्ट पीजेंट से रेवेन्यू को कलेक्ट किया था। इसमें ब्रिटिश ज़मींदारों का कोई भी रोल नहीं था। ये डिफरेंस था आपके ज़मींदारी सिस्टम में और Ryotwari सिस्टम में। नाम से समझ में आ रहा है, ज़मींदारी सिस्टम में समझ लो कि यहाँ पे जो लैंड का ओनर है वो ज़मींदार होते थे, और Ryotwari सिस्टम में आप समझ लो वहाँ पे जो लैंड का ओनर होता था वो किसान होता था। यहाँ ईस्ट इंडिया कंपनी डायरेक्ट किसानों से रेवेन्यू को कलेक्ट करती थी। ये आप सभी को समझ में आ गया इन दोनों में डिफरेंस। तो चलिए वापस चलते हैं अपनी स्लाइड की तरफ। तो मैंने आप सबको बता दिया, यहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी क्या करती है, डायरेक्ट पीजेंट से ही रेवेन्यू को कलेक्ट करती है, जमींदारों का यहाँ पे कोई भी रोल नहीं है। यहाँ तक आप सभी को बात समझ में आ गया। तो आप लोग यहाँ देख सकते हैं, under the Ryotwari system the land revenue was paid by the farmer directly to the state. तो यहाँ पर डायरेक्ट किसानों से टैक्स को कलेक्ट किया जाता था। इस सिस्टम की अगर मैं बात करूँ तो इंडिविजुअल कल्टीवेटर यानी कि आपका रायोट ही, याद रखना रायोट, पीजेंट, फार्मर, किसान, ये सब एक ही चीज़ है। ठीक है, Had full right regarding sale, transfer और लीजिंग ऑफ द लैंड। यहाँ पर अब जो किसान है स्टूडेंट, इनको पूरा अधिकार था कि अपनी ज़मीन को सेल कर सकते हैं, ठीक है, और इसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं और इसको क्या कर सकते हैं, पट्टे पर देने के इनको पूरा का पूरा अधिकार था। किसको? किसानों को। यहाँ पे रैयत could not be evicted from their land as long as they paid the rent. यहाँ पर जो क्या हो सकता है कि यहाँ पे जो किसान है उनको ज़मीन से बेदखल नहीं किया जा सकता था। याद रखना, Ryotwari सेटलमेंट में ओनर जो है वो किसान ही है, तो इसीलिए उसको लैंड से बेदखल नहीं कर सकते थे, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये सबसे ज़्यादा आपके साउदर्न इंडिया में, यानी कि सबसे ज़्यादा ये Ryotwari सेटलमेंट जो फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस हुआ था ये हुआ था आपके तमिलनाडु में। बाद में ये एक्सटेंड हुआ आपके महाराष्ट्र, बेरार, ईस्ट पंजाब और असम और कोर्ग वाले एरिया में। तो ये सारी आपको जगहें भी याद रखनी चाहिए, जैसे कि मैंने उसमें बंगाल, बिहार और उड़ीसा बताया था ना, ऐसे आपको Ryotwari में ये जगहें भी याद रखनी है। तो सबसे ज़्यादा अगर हम इसमें एडवांटेज क्या देखें कि यहाँ पर मिडल मैन एलिमिनेट हो गया, इट मीन्स आपके ज़मींदार को हटा दिया गया है, अब बिचौलिया जो है वो नहीं है इसके अंदर। ये सबसे बड़ा एडवांटेज था इस सिस्टम का, इस Ryotwari सिस्टम का, ठीक है। और यहाँ पर आप सभी जानते हैं यही बिचौलिया, यही ज़मींदार जो थे सबसे ज़्यादा पीजेंट को परेशान करते थे, उन पे अत्याचार करते थे। अब वो यहाँ नहीं है तो पीजेंट की लाइफ अच्छी खासी चल रही थी, उनका अधिकार था उनकी ज़मीन पर, अब वो अपने तरीके से काम करते थे और वो अपने टैक्सेस को, अपने रेवेन्यू को डायरेक्टली ईस्ट इंडिया कंपनी यानी कि ब्रिटिशर्स को पे कर देते थे। आप सभी ये बात जानते हैं, अगर बीच में कोई है, ठीक है, जैसे कि ये आपकी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, ये आपके ज़मींदार और ये आपका पीजेंट, अगर आपके ब्रिटिशर्स ने बोला कि इनको चाहिए आपसे आठ परसेंट, आठ परसेंट चाहिए Land Revenue का, तो ये ज़मींदार जो है आपको क्या लगता है फार्मर से एट परसेंट ही लेगा? बिल्कुल भी नहीं, उसको अपना भी प्रॉफिट देखना होता है, तो वो एक परसेंट बढ़ा के लेगा, नौ लेगा या तो दस लेगा, एक्स्ट्रा लेगा। ये बात पीजेंट जानते थे कि ज़मींदार हमसे एक्स्ट्रा टैक्सेस ले रहे हैं, एक्स्ट्रा रेवेन्यू लेने हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी ने उतना नहीं मांगा होगा, लेकिन पीजेंट कुछ करके भी नहीं कुछ कर सकते थे, ठीक है, उनको उतना देना ही पड़ता था और ज़मींदारों की पनिशमेंट, हरासमेंट सारी चीज़ें झेलनी पड़ती थी। तो ये सारी चीज़ों से वो बहुत कुछ फेस ऑफ कर रहे थे, प्रॉब्लम में थे। कौन? किसान। बट Ryotwari सेटलमेंट में ऐसा कुछ नहीं था, इसमें आराम से रह रहे थे वो। डायरेक्टली जितना यहाँ पे आठ परसेंट अगर मांगा ईस्ट इंडिया कंपनी ने तो यहाँ पर किसानों को उतना ही पे करना पड़ता था और यहाँ पे किसानों को बेदखल भी नहीं किया जा सकता था। Permanent settlement में उनको भगा दिया जाता था, उन्हीं के लैंड पर काम उनसे कर, करवाया जाता था। जैसे कि अगर आपको अभी याद होगा, मैंने आप सभी को बताया लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं था, उन्हें नहीं भगाया जा सकता था, ठीक है। और यहाँ पर सबसे अच्छी चीज़ है मिडिल मैन यानी कि ज़मींदार, बिचौलिए जो होते हैं वो इस सिस्टम में आपको देखने को नहीं मिलते हैं। क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि इसमें क्या इशू रहा होगा। यहाँ पे भी कुछ प्रॉब्लम क्रिएट तो हुई होगी। इस सिस्टम की मैं अगर बात करूँ तो इस प्रणाली ने अधीनस्थ राजस्व अधिकारियों को बहुत अधिक शक्ति प्रदान करी। तो यहाँ पे जितने भी सबऑर्डिनेट थे उनके क्या थे, उनके पास पावर थी। वुज एक्टिविटी वर इनएडिक्वेटली सुपरवाइज, जिनकी गतिविधियों का अपर्याप्त पर्यवेक्षण किया गया था। इस सिस्टम में देखोगे महाजन और मनी लैंडर जो थे ये सारे के सारे क्या करते थे, महाजन और जो साहूकार थे ये क्या करते थे स्टूडेंट, जो किसान थी उनकी ज़मीनों को गिरवी रखकर कर्ज देते थे। आप लोगों को पता है, मैंने अभी आपको Permanent Settlement में बताया था कि जब भी, भी किसानों फार्मर्स को लोन चाहिए होता था तो वो ज़मींदारों पे ही जाते थे, ठीक है। जो मनी लैंडर होते थे, महाजन थे, उन्हीं से जाकर लोन लेकर आते थे ताकि वो अपने लैंड रेंट को टाइम पर पे कर सकें। ईस्ट इंडिया कंपनी को तो टाइम पर देना चाहेंगे ना, तो इसी का फ़ायदा अभी भी ज़मींदार उठा रहे हैं। इसमें ज़मींदारों का रोल कुछ नहीं था, लेकिन जब भी कोई भी प्रॉब्लम आती थी तो जब भी पीजेंट टाइम पर उनकी अच्छी प्रोडक्शन नहीं होती थी तब उस समय पर ये लोन लेते थे मनी लैंडर से, और फिर अगर ये लोन नहीं ले पे कर पाते थे तो लोन अगर आपको सबको पता है, आप भी अगर लोन लेने जाओगे तो उसके बदले आपको अपनी कोई भी चीज़ रखनी पड़ती थी। तो उसके बदले किसानों को उनके पास तो सिर्फ उनकी ज़मीन होती थी, लैंड होती थी, तो वो रखनी पड़ती थी, ठीक है। Money lender exploited the cultivator, आप सभी को पता है मनी लैंडर यहाँ पे अभी भी किसानों को परेशान कर रहा है, एक्सप्लॉइट कर रहा है, और evicted them from their land in case of loan default. और अगर यहाँ पर फार्मर्स ने अभी भी लोन टाइम पर पे नहीं कर पाए तो उनकी लैंड से अभी भी उनको बेदखल कर दिया जाता था। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो Permanent Settlement में डायरेक्टली ज़मींदार यहाँ पर उन पे अटैक करता था, काम करवाता था, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी को देखना होता था। इस वाले सिस्टम में देखो स्टूडेंट, ज़मींदार का यहाँ पे रोल कुछ नहीं था, लेकिन बाय बोलते हैं ना साइड में इनका एक रोल है पीछे से, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी को रेवेन्यू टाइम पे चाहिए, तो किसान को जब वो नहीं दे पाते हैं टाइम पर, उनके पास नहीं होता है, तो वो लोन लेते हैं ताकि वो टाइम पर पे कर सके। अब टैक्सेस तो चलो वो पे कर देंगे, बट उन्होंने जो लोन ले रखा है उनको लोन भी पे करने में प्रॉब्लम होती थी, तो उसमें उनकी लैंड चली जाती थी। मनी लैंडर्स उनकी लैंड को ले लेते थे और किसानों को उनकी लैंड से भगा देते थे। तो ये था जो Ryotwari सिस्टम में फेस ऑफ करना पड़ रहा है। ओवरऑल अगर आप देखोगे तो हर जगह एक्सप्लॉइट यहाँ पर पीजेंट को आप देखते हुए करते हुए नज़र आओगे ही। यहाँ पे पीजेंट की कंडीशन हमेशा बेकार ही रही है। आप सभी को यहाँ पे दिख रहा है कि सारे काम यहाँ किसान कर रहे हैं, सब कुछ ये मेहनत यहाँ कर रहे हैं, लेकिन अत्याचार सब कुछ इन पे हो रहा है और इनके हाथ में कुछ भी नहीं आता।
तो ये था आपका Ryotwari सिस्टम। अब हमारा बढ़ेंगे Mahalwari सिस्टम के ऊपर, तो उसको भी हम डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट उससे पहले मैं बता दूं, वीडियो को लाइक शेयर अगर आपने नहीं किया, वीडियो पसंद आ रही हो और यहाँ तक अगर आपको अच्छे से समझ में आ गया तो कमेंट में जल्दी से लिखो कि आप सभी को यहाँ तक समझ में आ गया। और मैं उन स्टूडेंट को बता दूं जो भी स्टूडेंट मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए, पहले तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपके आगे आने वाली वीडियोज़ आपके उसके लिए नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिले। और मेरे Telegram Channel आप सभी को मिल जाएगा, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, नहीं तो आप historyedupoint सर्च कर सकते हैं, आप लोग उससे जाके जुड़ सकते हैं। अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोगों को कोई भी क्वेरी, कोई भी डाउट हो आप वहाँ पूछ सकते हैं। और आप लोग को किसी भी टॉपिक से रिलेटेड पढ़ना है, आप चाहते हो उस पर वीडियो लेकर के आऊँ तो आप कमेंट नहीं तो मैसेज के थ्रू आप मुझे बता सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आप सबको बता दी है, बाकी आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हो, बाकी की इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और प्लेलिस्ट चेक कर लो, आपको जो भी वीडियोस चाहिए मे बी वो सारी वीडियोस आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। तो चलिए बढ़ते हैं आपकी Mahalwari सिस्टम की तरफ। तो ये आज की तीसरी होगी जो बाद में आई थी। ये स्टूडेंट आपका आया था 1822 में हॉट मैकेंजी के द्वारा। याद रखना, हॉट मैकेंजी के द्वारा ये व्यवस्था आई थी। और विलियम बेंटिक जो 1833 की अवधि के दौरान प्रणाली में सुधार किया गया था। याद रखना, इस Mahalwari सिस्टम में रिफॉर्म कब किया गया था? जब विलियम बेंटिंक 1833। मैक्सिमम स्टूडेंट को ये तो याद रहता है कि Mahalwari सिस्टम हॉट मैकेंजी के द्वारा लाया गया था, लेकिन उनको ये नहीं पता होता कि इसको सुधार, इसको रिफॉर्म किसके टाइम पे किया था। विलियम बेंटिक जब थे उसके दौरान इस सिस्टम में इम्प्रूवमेंट यानी सुधार किया गया था। अब अगर मैं बात करूँ स्टूडेंट की इस सिस्टम में क्या होता है, ये प्राइमरी Land Revenue सिस्टम था आपके नॉर्थ वेस्ट इंडिया में। इसमें जगह याद कर लो, ये आपकी सेंट्रल प्रोविंस में, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर में, आगरा, पंजाब, गैंगेटिक वैली में, ये पूरी जगहों में आपको ये सिस्टम देखने को मिलेगा। अब अगर मैं आपको बात बताऊं, यहाँ तक आप सभी को बात समझ में आ गई। इस सिस्टम में देखो क्या होता है, यहाँ पर आपकी होती है ब्रिटिशर्स यानी ईस्ट इंडिया कंपनी, ठीक है। मैं एक बार इसमें डार्क पेन ले लेती हूँ ताकि आप सभी को नजर आए। तो देखो स्टूडेंट, अब आपका क्या होता है, यहाँ पे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है और पीजेंट तो है ही है, ठीक है। पहले वाले में मैंने आपको बोला कि जमींदार के थ्रू यहाँ पर टैक्स को कलेक्ट, रिवेन्यू को लिया जाता था, ठीक है। दूसरे में मैंने आप सबको बोला कि डायरेक्ट लिया जाता था, Ryotwari सिस्टम में डायरेक्ट पीजेंट से ही रिवेन्यू को कलेक्ट किया जाता था। ये दो चीज़ें मैंने अभी आपको अच्छे से समझाया। अब अगर मैं स्टूडेंट बात करूं Mahalwari सिस्टम में क्या होता है, Mahalwari सिस्टम में क्या होता था स्टूडेंट, विलेज हेडमैन, जो भी विलेज का, गांव का जो हेडमैन होता था उसके थ्रू लैंड रेवेन्यू को कलेक्ट किया जाता था। पहले जमींदार थे, आपके ज़मींदारी सिस्टम में Ryotwari में कंपनी डायरेक्ट फार्मर से रेवेन्यू को कलेक्ट करती थी। Mahalwari में जो भी विलेज का हेडमैन होता था, ठीक है, जो भी विलेज का हेडमैन होता था उससे लिया जाता था, वो कलेक्ट करता था रेवेन्यू पीजेंट से कलेक्ट। यहाँ पर अब किसान जो है, जो भी गांव का जो हेड होगा उसको ला कर के रेवेन्यू देता था, ठीक है। तो ये थे आपके तीनों Mahalwari सिस्टम में डिफरेंस, समझ में आ गया। आशा करती हूँ आप सभी को ये चीज़ अच्छे से समझ में आ गई होगी। Permanent settlement मैंने आपको बताया 1793 में आया, Ryotwari आपका 1820 में आया और आपका Mahalwari 1822 में आया। ये तीनों चीज़ें अब आशा करती हूँ तीनों में डिफरेंस आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब अगर मैं बात करती हूँ कि इसमें क्या होता है, दोनों में तो हमने देखा कि किसानों की हालात तो बेकार थे ही। इसमें देखो इस सिस्टम में जो डिवाइड होते हैं महल, और महल को कंप्राइज एक से या ज़्यादा गांव से किया जाता है, ठीक है। यहाँ पे जो आपका एंटायर विलेज होता है, महल को ही विलेज कहा गया है, ये क्या होता है, एक सिंगल यूनिट या टैक्स कलेक्ट किया जाता था। यहाँ पे देखो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये रहा, विलेज हेडमैन या फिर विलेज की जो कमेटी होती थी इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी टैक्स को कलेक्ट करना। ये ओनरशिप अधिकार था इसका। अब इसका काम है, अब ये जो अब अगर आप देखोगे इस वाले सिस्टम में जो ओनर है लैंड का वो थे आपके विलेज हेडमैन। ये टैक्सेस को कलेक्ट करते थे आप पीजेंट से। यहाँ पर अब आप देखोगे यहाँ पर भी जो टैक्सेस हैं जो आपके क्या है कर, बहुत ज़्यादा हाई होते थे, ठीक है। Mahalwari सिस्टम अगर मैं स्टूडेंट बात करूँ, Mahalwari सिस्टम में आपकी ज़मींदारी सिस्टम यानी ज़मींदारी व्यवस्था और आपकी Ryotwari व्यवस्था में दोनों में कई प्रावधान थे, दोनों में ही आपको बहुत सारी प्रोविजंस देखने को मिलती हैं। तो तीनों में आप लोगों ने क्या देख लिया, ये तीनों में आशा करती हूँ मैंने पूरी कोशिश करी है कि तीनों में डिफरेंस आपको अच्छे तरीके से समझा सकूँ। यहाँ पर जो होता है, यहाँ पे भी टैक्सेस आए होते हैं यहाँ पर, लेकिन जो टैक्स कलेक्ट करता है वो होता है आपके विलेज हेडमैन। आगे बात करते हैं कि इसमें क्या इशू आता है, इसमें क्या प्रॉब्लम होती होगी। देखो प्रणाली की एक बड़ी खामी ये थी कि सर्वेक्षण व्यवहारिक रूप से दोषपूर्ण धारणाओं पर आधारित था, जिसने जोड़ तोड़ और भ्रष्टाचार के लिए जगह छोड़ दी थी। पूरा ड्रॉबैक देखोगे सिस्टम का, ये पूरा का पूरा आपको क्या था, करप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, क्योंकि आपने ये तीनों सिस्टम देखा, हालात जो है सिचुएशन जो सबसे ज़्यादा बुरी थी। वैसे तो फेस ऑफ तीनों को करना पड़ता था, लेकिन पीजेंट का, किसानों का बहुत बुरा हाल था। इस टाइम पे मैं अगर बात करूँ, कभी-कभी इसने कंपनियों को एकत्रित राजस्व की तुलना में संग्रह के लिए अधिक खर्च किया, नतीजन प्रणाली को एक विफलता के रूप में माना जाता है। तो यहाँ पे आप देखोगे सिस्टम भी क्या होते हैं, नतीजे क्या निकले, फेल हो गए। आप लोगों ने देखा, क्योंकि मैंने आपको ये तीनों सिस्टम पढ़ा है और तीनों में मैंने आपको बताया कि ज़मींदार के क्या हालात होते हैं, इससे कंपनी को क्या फेस ऑफ करना पड़ता है और पीजेंट के क्या हालात होते हैं, ठीक है।
Permanent settlement में मैंने आपको बताया कि तीनों को फेस ऑफ करना होता है। किसानों पे तो अत्याचार होते ही हैं, जमींदार ने अभी कंपनी को टाइम पे नहीं दिया तो उसकी ज़मींदारी उसको खोनी पड़ती है, और रेवेन्यू, और अगर ईस्ट इंडिया कंपनी पे भी टाइम पे रेवेन्यू, टाइम पे प्रोडक्शन नहीं आएगा तो मार्केट में आपको प्राइस ज़्यादा देखने को मिलेगा। अब आपके पास, ठीक है, तो सभी को प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तीनों सिस्टम में, तीनों व्यवस्था में अगर देखें तो सबसे बुरे हाल हमारे किसान के थे, क्योंकि एक तो उन्हें टैक्स तो देने ही पड़ते थे, ठीक है, एक तो वो कर्ज में थे ही, कर तो देना है, साथ ही साथ उन्हें लोन का एक अलग प्रॉब्लम, जिसकी वजह से वो अपनी ज़मीन भी खो देते थे, उनका कोई शेयर नहीं होता था, पूरी मेहनत, इतने काम और उनके हाथ आना कुछ भी नहीं। तो देखो सबसे बुरी कंडीशन हमारे किसानों की होती है, ठीक है। अब देखो ओवरऑल लास्ट में जो ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की जो ये Land Revenue की पॉलिसी आई है, भू राजस्व की पॉलिसी आई है, इसमें हमें ओवरऑल क्या प्रॉब्लम, क्या समस्याएँ देखने को मिली। लैंड रेवेन्यू पॉलिसी जो है ये लागू की गई थी, ठीक है, और एग्रीकल्चर सेक्टर रहा है, ये आप सभी को पता है, क्योंकि ये लैंड रेवेन्यू सिस्टम पूरा ओवरऑल आप देखते हो तो खेती पे ही बेस्ड है, ठीक है, खेती के ही भरोसे ही यहाँ पे लैंड रेवेन्यू टैक्सेस को कलेक्ट किया जाता था, क्योंकि यहाँ पर जो ब्रिटिशर्स होते थे वो लैंड देते थे ज़मींदारों को और पीजेंट उस पर काम करता था और उसी से सारे टैक्सेस, सारे रेवेन्यू। अगर कभी भी कोई भी नेचुरल कैलेमिटीज, फ्लड आ गया, ड्रॉट आ गई, कुछ भी समस्या आ गई, ठीक है, और प्रोडक्शन अच्छा नहीं हुआ तो लॉस इन तीनों को उठाना पड़ता था, ठीक है। जब किसान सीमा समय सीमा से पहले पैसे के रूप में कर का भुगतान करने में असमर्थ थे तो उन्हें साहूकारों का उच्च ब्याज दर पर ऋण लेना पड़ता था। देखो मैंने अभी आपको हजार बार बताया कि पहली बात तो जब वो टैक्स नहीं, टैक्स तो देना ही देना है, जब वो टैक्स नहीं पे कर पाते थे तो वो क्या करते थे कि उन्हें लोन लेना पड़ता था मनी लैंडर से, और लोन भी हाई इंटरेस्ट पे होता था। तो अब वो टैक्स तो, टैक्स में तो फंसे ही फंसे हैं, लोन में भी फंसे हैं। तो लोन में भी अब आप देख रहे हो तो साहूकारों द्वारा किसानों की कृषि भूमि जो ऋण और ब्याज का भुगतान नहीं कर सके, जो वो जब्त कर लेते थे। मैंने आपको बताया ना, फिर वो एग्रीकल्चर लैंड को जो फार्मर्स की होती थी, ज़मींदार उसको रख लेता था। क्यों? क्योंकि ज़मींदार टैक्स तो वो पे नहीं कर पाता था, और जो टैक्स पे करने के लिए लोन लेता था वो उसको भी नहीं पे कर पाता था, तो उसकी वजह से उसको अपनी खुद की लैंड खोनी पड़ती थी। ओवरऑल ये सिस्टम में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हमारे किसानों को, हमारे पीजेंट्स को, हमारे रायोट को देखने को मिलता है। ये सब एक ही वर्ड होता है स्टूडेंट, ठीक है, रायोट्स, फार्मर्स, पीजेंट यानी कि किसान। ये रेवेन्यू आप सभी को आशा करती हूँ समझ में आ गया होगा। तो चलिए से एक जल्दी से एक मैं आपको एक समरी की तरह एक तीनों में एक जल्दी से एक बता दे रही हूँ आप सभी को, ताकि आपको एक बार रिवाइज हो जाए।
तो आप स्टूडेंट देखो Land Revenue System है जो ब्रिटिश इंडिया कंपनी के द्वारा चलाया गया, एक था आपका जमींदारी, दूसरा Ryotwari और तीसरा Mahalwari था, ठीक है। ये मैंने आपको डिटेल में पढ़ाया, मैं थोड़ा जूम कर देती हूँ ताकि आप सभी को दिखाई दे, बाकी तो मैंने आपको अच्छे से बता दिया है। जमींदारी सिस्टम मैंने आपको बताया लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा 1793 में लाया गया। Ryotwari सिस्टम थॉमस मुनरो के द्वारा 1820 में और Mahalwari सिस्टम विलियम बेंटिंक के यहाँ पे रिवीजन हुई थी 1833 में, लेकिन ये 1820 में ही आ गया था, याद रखना, ठीक है। फिर इंट्रोड्यूस कौन सी जगहों पे हुआ, प्लेस याद रखना, बंगाल, बिहार, उड़ीसा और बनारस में। Ryotwari सिस्टम जो इंट्रोड्यूस हुआ था मद्रास में, बॉम्बे, ईस्टर्न बंगाल, असम और कोंग में। और Mahalwari सिस्टम में आपको प्लेस याद रखना है नॉर्थ वेस्ट प्रोविंस और सेंट्रल इंडिया का पार्ट, पंजाब, गंगा वैली, ये सारी चीज़ें याद रखनी है। पहला आपको किसको इसने किसने इंट्रोड्यूस किया था, कौन से ईयर में, दूसरा आपको कौन सी जगहों पर आपको ये सिस्टम देखने को मिलता है, तीसरा इसमें ओनर लैंड का कौन होता था। मैंने आपको बताया जमींदारी समय में आपका जो ओनर होता था वो जमींदार ओनर होते थे। Ryotwari सिस्टम में जो ओनर होता था वो आपके पीजेंट यानी कि आपके किसान यहाँ पे लैंड के ओनर होते थे। और Mahalwari सिस्टम में यहाँ पे आप कह सकते हो विलेज हेडमैन, ठीक है, यहाँ पे आप लिख सकते हो विलेज हेडमैन, जो विलेज का हेडमैन होता था वो यहाँ पर हेड होता था, ठीक है। और यहाँ पे किसको अधिकार था यहाँ पे रेंट को कलेक्ट करने का, तो यहाँ पे जमींदार जो इसको अधिकार था ये पीजेंट से, किसानों से रेंट को कलेक्ट करता था राइट जमींदारी सिस्टम में। Ryotwari सिस्टम में यहाँ पे ब्रिटिशर्स की जो सरकार थी, ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है वो डायरेक्ट पीजेंट से ही टैक्स कलेक्ट करती थी। और Mahalwari सिस्टम में जो विलेज की कमेटी है यानी विलेज हेडमैन है वो रिस्पॉन्सिबल था टैक्स को कलेक्ट करने का। तो ये तीनों में ये डिफरेंस था जो मैंने आपको आज की वीडियो में डिटेल में समझाया। मैंने पूरी कोशिश करी कि मैं आपको अच्छी तरीके से अच्छे से ये सारी चीज़ें समझा सकूं और आशा करती हूँ कि मैं आप सबको ये बहुत अच्छे तरीके से समझा पाई होंगी। तो अगर अब स्टूडेंट आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आ जाए लैंड रेवेन्यू बताओ, जमींदारी सिस्टम जिसको हम Permanent Settlement भी कहते हैं, देन Ryotwari सिस्टम और Mahalwari सिस्टम, तो आपको ये सारी चीज़ें याद रखनी है। और ये लास्ट में आप लोग इस तरीके की एक टेबल भी बना सकते हो शॉर्ट नोट के नोट पर, ठीक है। तो जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइए कि आज की वीडियो कैसी लगी, आज का कॉन्सेप्ट कैसा लगा और मैं आप सबको ये टॉपिक अच्छे से समझा पाई या नहीं। अदरवाइज़ अगर आपको ये पूरा टॉपिक समझने के बाद भी कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और कम वीडियो पसंद आई हो तो जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक शेयर कर दो, ठीक है। और मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आशा करती हूँ कि मैंने आप सबको ये कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझा दिया। आगे आने वाले एग्जाम में अगर इससे रिलेटेड आपसे कुछ भी एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए तो आप इजीली से कर पाएंगे। इग्नू वाले स्टूडेंट के लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। Land Revenue System से भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। मैंने पूरी कोशिश करी है कि पूरी डिटेल में कॉन्सेप्ट में आपको ये कॉन्सेप्ट समझा सकूँ। वीडियो थोड़ी लंबी हो गई लेकिन मैंने आपको सारा कुछ बता दिया। Telegram Channel ज्वाइन कर लेना, historyedupoint सर्च कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।
बाकी की इन्फॉर्मेशन आप सबको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, प्लेलिस्ट चेक कर लो, बहुत सी वीडियोस करा सकी हैं। अब आप मुझे कमेंट करके बताओ कि आप कौन से टॉपिक पे और वीडियोस चाहते हो, ताकि एग्जाम आने से पहले हम वो सारे टॉपिक को कवर अप कर सकें। ओके स्टूडेंट, तो कमेंट करके ज़रूर बताना आज की वीडियो कैसी लगी और ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ या नहीं। तो चलिए स्टूडेंट, आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.